लेटेस्ट खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले चंडीगड, बिहार, जारखंड, पस्चिंबंगाल, असम, मेगाल, नागालैंड, मनिपूर, मिजोरम और त्रिपुरा में भारी बारिश की संभावना जताई है जिससे लेकर अलड़ जारी कर दिया गया है स्काई मेट के मुताबिक उत्तर प्रदेश के गूमती, घागरा, सर्यू, रामगंगा आधी नंदियों समेत बिहार की कोशी, बागमती और नारायनी नंदियों के जलस्तर में बड़ा उत्री हो सकती है वहीं मचुवारों को अगले 24 घंटों के दोरान ओडिशा, पाबंगाल और अन्मान द्वीप के समुद्र तटों की और ना जाने की सलहा दी गई है मौसम विभा के अनुसार पस्चिम बिहार और समीफवर्ती क्षेत्र पर समुद्र तल से 3.1 किमी उचाई तक एक उपरी वायू का चक्रवाती घेरा बना है मौसम विग्यानिक एचपी चंद्रा ने बताया कि बांगलादेश के उपर बना चक्रवाती घेरा जो मद या भारत की तरफ बढ़ रहा था यह चक्रवात कोलकाता पहुँचते पहुँचते फिलहाल कमजोर हो चुका है अलाकि यह चक्रवात समुद्र तल से लोड़ कर टबल हो भी सकता है बतादें की भारी बारिश की वज़ए से उतर प्रदेश में पिछले 48 घंटों में 17 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है जबकी सुबे में 1 जुलाई से अब तक बारिश से हुए कई हाथसों में 183 लोगों की मौत हो चुकी है इसके अलावा राज्य में हजारों एकर में खरीफ की फसल डूबने से खराब हो गई है शुरुवात में जब जलाई के दूसरे हफते तक मानसून ने मद ये भारत को कवर किया था तो उत्तर प्रदेश बिहार और जारखंड में कम बारिश देखी गई थी